पंचांग के अनुसार हर तालिका तीज का व्रत भाद पद्र मास की शुकल पक्षगी तृत्यातिती को मनाया जाता है इस बार हर तालिका तीज का व्रत 9 सेप्टेंबर को है आपको बता दें कि हरे तालिका तीज का व्रत महिलाएं अपनी पती की लंबी उम्र की कामना करने के लिए करती है और कहते हैं कि जो महिलाएं इस व्रत को करती हैं उन्हें शिवलों प्राप्त होता है इसके साथ ही कुवारी लड़किया ये व्रत मन चाहा वर पाने के लिए करती हैं आपको बता दें कि इस तेन महिलाएं लड़किया सच दहच कर शिव पारवती की उपासना करती हैं इस व्रत की विशीश बात ये है कि ये बेहत मुश्किल होता है और अगर आपने एक बार ये व्रत शुरू कर दिया तो आपको हड़ साल ये व्रत करना पड़ता है इस व्रत को छोड़ा नहीं जाता लेकिन कई बार ऐसे हालात बन जाते हैं कि जब आपका स्वास्त ठीक नहीं होता यात्रा, पूजा पाटना करपाने की वज़े से महिलाएं ये व्रत नहीं रख पाती ऐसे में ये व्रत शूटने की दिक्कत से बचने के लिए पुराणों में एक उपाय बताया गया है इसके अनुसार ऐसे हालातों में घर की कोई और महिला उसके बदली ये व्रत रख सकती है अगर ऐसा संभव नहीं है तो पती भी अपनी पतनी के बदली ये व्रत रख सकता है इससे व्रत का फल बना रहता है और व्रत भी नहीं छूटता फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ट सकाई को सब्सक्राइब करना ना खुले